हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel first sight education पे आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक रहेगा हरियाणा पंचायती राज अधिनियम 1994 में मॉक टेस्ट नंबर चार, जहां पे हम क्या पढ़ेंगे कि आपके हरियाणा ग्राम सचिव के एग्जाम में पूछे जाने वाली महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण धाराओं को डिस्कस करेंगे। आज के मॉक टेस्ट में 10 क्वेश्चन होंगे भाई, तो क्वेश्चन 10 हैं भाई, और हम कितने क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, 40 से 50 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, क्योंकि हर क्वेश्चन के करस्पॉन्डिंग चार ऑप्शन हैं, चार धाराएं हैं, उनको भी बिल्कुल विस्तार से पढ़ेंगे भाई। यानी कि आज की क्लास में 40 से 50 क्वेश्चन होने वाले हैं भाई। दोस्तों इसके साथ में बता देते हैं, अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो भाई मॉक टेस्ट थ्री तक हमने ग्राम पंचायत और पंचायत समिति से रिलेटेड जितनी भी जो महत्वपूर्ण धाराएं हैं आपके एग्जाम के अंदर आ सकती हैं, तो उन सभी को डिस्कस किया है। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, उन सभी वीडियो का वहां पे लिंक दिया हुआ है भाई। चलो भाई आज की क्लास की शुरुआत करते हैं, पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कॉपी पेन उठा लीजिए, साथ साथ में नोट कीजिए, क्योंकि बाद में आपको ये सब चीजें याद नहीं रहेंगी भी, ठीक है। तो भाई पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन क्या है कि हरियाणा पंचायती राज अधिनियम, हरियाणा पंचायती राज अधिनियम 1994 में जिला परिषद के बैठक की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है? यानी कि हरियाणा पंचायती राज में जिला परिषद के बैठक की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है, ये हमारा क्वेश्चन है भाई। इसके साथ में ये भी बता देते हैं कि हमने पंचायत समिति में भी ये क्वेश्चन डिस्कस किया था, तो भाई उसको भी साथ में ही डिस्कस करेंगे। तो पहला हमारा ऑप्शन है धारा 121 भाई, धारा 121। सेकंड है भाई धारा 126 भाई, धारा 126। और तीसरा जो ऑप्शन है धारा 127 है भाई, और फिर लास्ट जो है वो धारा 128 है। यानी कि आपके चार ऑप्शन हैं और चारों को डिस्कस करेंगे भाई। तो पहले इस क्वेश्चन का आंसर बता देते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर है कि जिला परिषद की बैठक की बात हरियाणा पंचायती राज में धारा 126 के अंतर्गत हुई है, 126 के अंतर्गत हुई है। तो ये आपका क्या हो गया, राइट आंसर हो गया, यानी कि जिला परिषद की बैठक भाई, जिला परिषद की बैठक भाई, जिला परिषद की बैठक की बात हुई है, यानी कि मीटिंग की बात हुई है। इसमें बता देते हैं कि जिला परिषद और पंचायत समिति दोनों का सेम केस ही है। कहा गया है कि जिला परिषद की एक साल में कम से कम छह मीटिंग होनी बहुत जरूरी है और कोई भी दो मीटिंग के बीच में दो महीने से ज़्यादा का गैप नहीं होना चाहिए। कम से कम छः, ज़्यादा भी हो सकती है भाई, ठीक है, कम से कम छः तो होनी बहुत जरूरी है। किस धारा के अंतर्गत भाई, धारा 126 के अंतर्गत। किस में है भाई, जिला परिषद में। इसके साथ में अगर बात करें पंचायत समिति में, पंचायत समिति में करेंगे तो धारा छियासठ के अंतर्गत भाई। किसके अंतर्गत भाई, धारा छियासठ के अंतर्गत पंचायत समिति में भी कम से कम दो मीटिंग होनी जरूरी है। दोस्तों रिवीजन चल रहा है साथ साथ में। इसके साथ में दोस्तों ये भी बता देते हैं कि धारा 160 तक, धारा 160 तक, यानी कि ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद की जितनी भी धाराएं हैं किसी भी धारा को नहीं छोड़ा गया है, सभी धाराओं को विस्तार में पढ़ाया गया है। आप चैनल पे जाइए, आपको सभी वीडियोज मिल जाएंगी। 21 क्लास हो चुकी हैं, 21 क्लास हो चुकी हैं। 21 क्लास में हमने 160 धाराएं डिस्कस किए हैं और अब तक अब तक आप कहीं पे भी जाके चेक कर लीजिए, इतनी धाराएं इतने विस्तार से कहीं पे भी नहीं पढ़ाई गई हैं, कहीं पे भी नहीं पढ़ाई गई हैं। इसके साथ दोस्तों अगर आप पंचायती राज को अच्छे से पढ़ना चाहते हैं तो एक या दो दिन के अंदर सभी धाराओं को देख लीजिए भाई। 20 क्लास हैं, आधे आधे घंटे की क्लास यानी कि 10 घंटे की सारी क्लास है भाई। तो क्या है कि आपको हरियाणा पंचायती राज से आपके जो 10-12 क्वेश्चन आएंगे वो गलत नहीं होंगे भाई, और वहां वहां पे आप बहुत अच्छा स्कोर करेंगे भाई। अगर वहां स्कोर करेंगे तो आपका मेरिट लिस्ट में नाम आएगा ही, ठीक है भाई। अब धारा 126 देखिए, अब हम क्या कर रहे हैं, जिन बच्चों ने हमारे साथ पढ़ा है उनको क्या कर रहे हैं, हम रिलेट करवा रहे हैं भाई। जिन्होंने वो सभी क्लास देखी है तो वो तो क्या कर रहे हैं, यहाँ पे रिलेट कर रहे हैं, रिवीजन कर रहे हैं भाई, ठीक है। आप साथ साथ में याद कीजिए, धारा 126 के अंतर्गत जिला परिषद की बैठक की बात हुई है। धारा 66 के अंतर्गत क्या हुई है, पंचायत समिति के बैठक की बात हुई है। अब बात आते हैं धारा 121। धारा 121 में बात हुई है कि जिला परिषद की पहली बैठक भाई, जिला परिषद की पहली बैठक, जिला परिषद की पहली बैठक भाई, पहली बैठक, पहली बैठक में क्या होता है भाई, पहली बैठक के अंदर कोई भी संचालन नहीं होता है। पहली बैठक में केवल क्या होता है, प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन कराया जाता है, प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट का इलेक्शन कराया जाता है भाई, ठीक है। अब जिला परिषद में कौन सी धारा के अंतर्गत है भाई, ये 121 के अंतर्गत है। अब बात आए कि पंचायत समिति में चलते हैं भाई, तो पंचायत समिति में यह धारा है 60 भाई। तो धारा 60 के अंतर्गत पंचायत समिति में चेयरमैन व वाइस चेयरमैन का चुनाव किया जाता है। पंचायत समिति में चेयरमैन और वाइस चेयरमैन का, और जिला परिषद में प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट का चुनाव किया जाता है। 60, 121 और 66 और 126 भाई। अब बात करते हैं भाई धारा 127। धारा 127 में क्या है कि साधारण बैठक बुलाना भाई, साधारण व विशेष बैठक बुलाने की बात हुई है, विशेष बैठक बुलाना भाई, साधारण व विशेष बैठक बुलाने की बात हुई है। साधारण मीटिंग कौन सी है, ऑर्डिनरी मीटिंग भाई। ऑर्डिनरी मीटिंग में कोई भी बिजनेस का संचालन किया जाएगा, लेकिन अगर कोई विशेष बैठक होगी उसके अंदर क्या किए जाएंगे, नियम बनाए जाएंगे। क्या किए जाएंगे भाई, नियम बनाए जाएंगे। और ये पंचायत समिति में ये धारा कौन सी है, 126 के बाद 127 है, 66 के बाद 67 है भाई, 66 के बाद 67 है। अब धारा 128 में, धारा 128 में क्या बात हुई है, कोरम की बात हुई है। कोरम का मतलब कम से कम कितने मेंबर प्रेजेंट हों कि बिजनेस का संचालन किया जा सके, बैठक का संचालन किया जा सके। कौन सी धारा के अंतर्गत है भाई, धारा 128 के अंतर्गत है। जिसके साथ में पंचायत समिति में चलते हैं 66, 67 और 68।
छियासठ, सड़सठ और अड़सठ, यानी कि 126, 27, 28 में जिला परिषद की बैठक, साधारण विशेष बैठक, कोरम की बात हुई है। सेम एज it is आप याद रखिए कि छियासठ, सड़सठ और अड़सठ। और इसके साथ में क्या है, धारा 121 में पहली मीटिंग की बात हुई है 60। तो क्वेश्चन कितने हो गए भाई, क्वेश्चन कितने हुए हैं, चार क्वेश्चन तो ये हो गए और चार क्वेश्चन ये, यानी कि एक क्वेश्चन के अंदर हमने आठ क्वेश्चन कराए हैं। आठ धाराएं आपको याद हो जानी चाहिए, आठ धाराएं याद होनी चाहिए। और हमने दो मिनट के अंदर ही ये बताया था कि धारा पैंसठ से और धारा धारा पचपन से और धारा पैंसठ तक किस प्रकार याद करें, किस प्रकार याद करें, ये भी हमने बताया है लास्ट क्लासेज के अंदर, आप जाके चेक कर सकते हैं भाई, ठीक है। तो भाई ये तो हो गया हमारा पहला क्वेश्चन भाई। चलो भाई दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं भाई, ठीक है भाई। इसके साथ में जो बच्चे नए आए हैं भाई वो चैनल का सब्सक्रिप्शन कर लें भाई, क्योंकि आप सब्सक्रिप्शन करेंगे तो आपको जो नोटिफिकेशन है वो टाइम टू टाइम मिल जाएंगी, नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिल जाएंगी, क्योंकि आपके एग्जाम के टाइम पे भी ऐसा ही रिवीजन की क्लास ही चलेंगी भाई। हम ऐसा सोच रहे हैं कि एक क्लास, एक ऐसी क्लास लेके आए हैं जिसके अंदर धारा एक से और धारा 160 तक सभी धाराओं को एक ही क्लास के अंदर कंप्लीट करें भाई। एक मैराथन क्लास लाने की सोच रहे हैं, वो आपके एग्जाम के टाइम लेके आएंगे भाई, ठीक है। तो तब आपके पास नोटिफिकेशन जरूर होना चाहिए कि कब क्लास हुई है, ठीक है। और इसके साथ में हमारा चैनल का डाटा ये भी बताता है कि 35% बच्चों ने नोटिफिकेशन ऑन किया है, यानी कि पैंसठ परसेंट बच्चों के पास नोटिफिकेशन ही नहीं जा रहे भाई, पैंसठ परसेंट बच्चों के पास नोटिफिकेशन नहीं जा रहे। इसलिए आप एक बार जरूर ये चेक करें कि आपने चैनल को सब्सक्राइब तो किया है लेकिन नोटिफिकेशन को प्रेस नहीं किया है भाई। देखिए सेकंड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जिला परिषद में मुख्य कार्यकारी अधिकारी तथा अन्य अधिकारियों की नियुक्ति की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है? जिला परिषद में मुख्य कार्यकारी अधिकारी और अन्य अधिकारियों की नियुक्ति की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है? तो ये हमारे पास क्वेश्चन है। तो मुख्य कार्यकारी अधिकारी को बता देते हैं भाई क्या होता है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होता है, जिला परिषद के लेवल के ऊपर होता है, लेकिन जिला परिषद का सदस्य नहीं होता है, सदस्य नहीं होता है। क्या होता है, पदेन यानी कि एक्स ऑफिस मेंबर होता है। क्या होता है भाई, एक्स ऑफिस सेक्रेटरी होता है भाई। किसका भाई, कमेटीज का होता है। और एक्स ऑफिस मेंबर किसका होता है, जिला परिषद का होता है, यानी कि पहले से कोई पद है। लेकिन क्वेश्चन देखिए, मुख्य कार्यकारी अधिकारी की नियुक्ति की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है? तो धारा पूछिए भाई, तो धारा बता देते हैं भाई। पहला ऑप्शन देखिए भाई, धारा 133 भाई, धारा 133। दोस्तों सभी ऑप्शन इंपॉर्टेंट हैं, जितनी धाराएं हमने इसके अंदर जो ऑप्शन चूज किए हैं वो सभी धाराएं इंपॉर्टेंट हैं भाई। एग्जाम के अंदर तो और कुछ ऑप्शन आ जाएगा, लेकिन ये धाराएं आपको याद होनी चाहिए। धारा एक सौ उनतालीस और फोर्थ है कि धारा भाई ये है भाई धारा 140 भाई। इसके साथ में दोस्तों और कुछ भी लिख देते हैं, इसके साथ में लिखते हैं भाई इक्कीस और पिचहत्तर और एक सौ सैंतीस भाई, और इसके साथ में लिख देते हैं बाईस तिरासी और एक सौ उनतालीस। यहाँ पे लिख लीजिए भाई बाईस, नहीं बाद में लिखेंगे भैया, बाद में लिखते हैं भाई, पहले इनको बता देते हैं, ठीक है। देखिए पूछा गया है कि मुख्य कार्यकारी अधिकारी की नियुक्ति की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है, तो आपका राइट आंसर जो है वो है भाई धारा 133। क्या है भाई? धारा 133 के अंतर्गत मुख्य कार्यकारी अधिकारी की नियुक्ति की बात हुई है, यानी कि अपॉइंटमेंट ऑफ किसकी भाई? मुख्य कार्यकारी अधिकारी की, मुख्य कार्यकारी अधिकारी तथा अन्य स्टाफ की, अन्य कर्मचारियों की नियुक्ति भाई, हाँ, कर्मचारी लिख सकते हैं भाई, अन्य कर्मचारियों की नियुक्ति भाई आप लिख लेना, ठीक है। धारा 133 के अंतर्गत ये बात हुई है। और धारा 137 में क्या है कि जिला परिषद के कार्यों की बात हुई है, जिला परिषद के कार्य व कर्तव्यों की बात हुई है, कार्य व कर्तव्यों की बात हुई है। कौन सी धारा के अंतर्गत भाई? धारा 137 के अंतर्गत है। धारा एक सौ उनतालीस के अंतर्गत कमेटी के गठन की बात हुई है, जिला परिषद की कमेटी भाई, जिला परिषद की कमेटी के गठन की बात हुई है, कमेटी के गठन की बात यानी कि कमेटीज की, यानी कि समिति के गठन की। कमेटी को आप समिति भी लिख सकते हैं भाई, समिति लिखा जाता है। समिति के गठन की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है? तो धारा एक सौ उनतालीस के अंतर्गत हुई है। इसके बाद में धारा 140 जिसके अंदर क्या है, कमेटी की प्रक्रिया की बात हुई है, कमेटी की प्रक्रिया की बात हुई है। दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें भाई, क्योंकि लास्ट तक जब आप देखेंगे तो आपको पूरी वीडियोज का एक आकलन दिमाग के अंदर हो जाएगा कि हमने आज क्या नया क्या सीखा है भाई, और उसी के हिसाब से आप कमेंट करें, क्योंकि अगर आपके माइंड में कोई डाउट आता है तो उस डाउट को भी कमेंट में डालें भाई, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा हो सके आपके माइंड में जो भी क्वेश्चन है उसको डाल दीजिए, मतलब आप ये मत सोचिए कि भाई हमें तारीफ ही करनी है वीडियो की, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो आप क्या करें, आपको अगर कोई भी डाउट आ रहा है तो डाउट को डाल दीजिए भाई, कोई दिक्कत नहीं है, उसका जवाब जरूर दिया जाएगा। धारा 133 में मुख्य कार्यकारी अधिकारी की तथा अन्य स्टाफ की नियुक्ति की बात हुई है। धारा 137 में जिला परिषद के कार्य व कर्तव्यों की बात हुई है भाई। इसके बाद में बात करते हैं धारा एक सौ उनतालीस में कमेटीज के गठन की बात हुई है। जिला परिषद कौन कौन सी कमेटी का गठन कर सकती है, धारा 140 में कमेटी की प्रक्रिया की बात हुई है। ये हो गए भाई। अब बात करते हैं थोड़ा सा इसको थोड़ा सा बढ़ाने की कोशिश करते हैं। देखिए भाई आज ये भाई कमेटी के ऊपर अब बात आती है कि धारा एक सौ उनतालीस के अंतर्गत तो जिला परिषद भी गठन करती है, तो ग्राम पंचायत भी तो किसी कमेटी का गठन करती होगी। तो धारा 22 भाई, धारा 22 के अंतर्गत ग्राम पंचायत कौन सी कमेटी का गठन करती है? किसी भी कमेटी का गठन कर सकती है, उत्पादन उप समिति है या फिर सोशल जस्टिस कमेटी है, आप जानते हैं, ठीक है। धारा 22 के अंतर्गत अब बात आती है कि पंचायत समिति भी गठन करती होगी भाई, तो कौन सी धारा है भाई? धारा तिरासी है। फिर बात करते हैं भाई जिला परिषद, जिला परिषद एक सौ उनतालीस में करती है भाई। तो इन सभी में किसकी बात हुई है? इसमें तो एक तो हो गई भाई ग्राम पंचायत भाई, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति भाई, ये हमने पहले पढ़ाया है, और जिला परिषद भाई, जिला परिषद की कमेटी की बात हुई है, की कमेटी के गठन की बात हुई, की कमेटी की बात हुई है। कौन कौन सी धारा के अंतर्गत है? बाईस, तिरासी, एक सौ उनतालीस के अंतर्गत है। अब बात करते हैं भाई धारा एक सौ सैंतीस जिला परिषद के कार्य व कर्तव्यों की बात हुई है। अब भाई इस तरीके से भाई क्या होगा कि ग्राम पंचायत के भी तो कार्य होंगे, उसके भी कोई कर्तव्य होंगे, तो धारा इक्कीस के अंतर्गत ग्राम पंचायत के कार्य व कर्तव्यों की बात हुई है। धारा पिचहत्तर के अंतर्गत ग्राम पंचायत के कार्य व नहीं, ग्राम पंचायत नहीं, पंचायत समिति के कार्य व कर्तव्यों की बात हुई है। अब धारा एक सौ सैंतीस जिला परिषद के कार्य व कर्तव्यों की बात हुई है, के कार्य व कर्तव्य, के कर्तव्य भाई, के कार्य व कर्तव्य की बात हुई है। इक्कीस, पिचहत्तर, एक सौ सैंतीस के अंतर्गत बात हुई है भाई। ठीक है भाई, तो भाई देख लीजिए भाई ये भी क्या है, चार चार आठ और छह चौदह, यानी कि क्वेश्चन बहुत ज्यादा हो रहे हैं। ठीक है, तो भाई ये करें कि आप अगर ये आप पूरी धाराओं को नहीं पढ़ पाते हैं, आपके पास इतना टाइम नहीं है कि आपको और भी सिलेबस करना है, तो भाई आप ये मॉक टेस्ट जो चार से पांच मॉक टेस्ट आएंगे इनको भी पूरा देखें भाई। ठीक है, इनको पूरा देखें क्योंकि इससे आपका साठ या सत्तर परसेंट तो सिलेबस हो ही जाएगा। इसके साथ में हम सोच रहे हैं कि जो हरियाणा ग्राम सेवक के एग्जाम में अभी अभी मतलब कि जो क्वेश्चन पूछे गए हैं जिसके अंदर साठ से सत्तर धाराएं सभी ऑप्शन को मिला के होती हैं, तो उन सत्तर धाराओं को डिस्कस करेंगे ताकि एग्जामिनर को दोबारा लगे कि जो ऑप्शन के अंदर दिए गए हैं क्या वही धाराएं वो पूछ ले भाई। ठीक है भाई, तो आप कमेंट करके जरूर बताएं कि भाई आप एग्री हैं या नहीं इससे। तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। तीसरे क्वेश्चन में क्या है कि जिला परिषद के निधि की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है। हर ग्राम पंचायत का एक ग्राम फंड होना चाहिए, स्क्रीनशॉट लीजिए भाई। हर ग्राम पंचायत का एक ग्राम फंड होना चाहिए, हर पंचायत समिति का एक पंचायत समिति फंड होना चाहिए, हर जिला परिषद का एक जिला परिषद फंड होना चाहिए। कौन कौन सी धारा के अंतर्गत ये बात हुई है, इन सभी को हम अब क्वेश्चन के अंदर डिस्कस करेंगे भाई। देखिए भाई, हरियाणा पंचायती राज अधिनियम 1994 में जिला परिषद निधि की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है, तो भाई क्वेश्चन लिख लेते हैं भाई। क्वेश्चन क्या है कि भाई धारा 144 भाई, इसके बाद में धारा 145 भाई, तीसरी बात है कि धारा 146 भाई, धारा 146 भाई, 146, और इसके बाद में धारा एक सौ सैंतालीस भाई, धारा एक सौ सैंतालीस भाई, धारा एक सौ सैंतालीस भाई। तो भाई क्या क्या बात हुई है, क्योंकि इसकी निधि की जो बात है वो धारा 145 में हुई है। निधि की बात कहां पे हुई है कि धारा 145 में हुई है। इसके साथ में और जो ऑप्शन दिए गए हैं इनका क्या करें भाई, इनके बारे में भी हमें डिस्कस करना पड़ेगा भाई। तो भाई बात करते हैं धारा 144। धारा 144 में बात हुई है जिला परिषद की संपत्ति की बात हुई है, जिला परिषद की संपत्ति संपत्ति की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है? तो धारा 144 के अंतर्गत हुई है। अब धारा 145 भाई, धारा 145 में क्या बात हुई है? यानी कि जिला परिषद निधि की बात हुई है, यानी कि जिला परिषद के फंड की बात हुई है। कौन सी धारा के अंतर्गत? धारा 145 के अंतर्गत, धारा 145 के अंतर्गत। और बता देते हैं धारा 147 में क्या था, ये धारा 147 और 146 में जैसे ही जिला परिषद के फंड की बात होगी उसके पास जिला परिषद के फंड का प्रयोग कहां पे किया जाएगा? तो भाई जिला परिषद की निधि, यानी कि आप यहां पे ये लिख सकते हैं निधि का प्रयोग भाई, निधि का प्रयोग यानी कि एप्लीकेशन भाई, किसका? एप्लीकेशन ऑफ जिला परिषद फंड भाई, जिला परिषद फंड, जिला परिषद के फंड यानी कि पैसे का जो प्रयोग कहां पे किया जाएगा, किस धारा के अंतर्गत दिया गया है? धारा 146 के अंतर्गत दिया गया है। अब बात करते हैं भाई धारा 147, धारा 147 में क्या बात हुई है? कराधान की शक्ति भाई। देखिए भाई आप ये देख लीजिए कि हम यहाँ पे कई जगह जिला परिषद नहीं लिख रहे तो इसका मतलब जिला परिषद ही है, क्योंकि आप जानते हैं क्योंकि धारा 117 से 160 तक सभी धाराएं जिला परिषद की हैं, तो सभी की बात जिला परिषद में ही होगी भाई। तो कराधान की शक्ति भाई, कराधान की शक्ति की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है? धारा 147 के अंतर्गत हुई है भाई। इसके साथ में थोड़ी थोड़ी चीजें और लिख लेते हैं भाई, ठीक है। देखिए भाई जिला परिषद निधि की बात हुई है, क्या कहा गया है कि हर एक जिला परिषद का एक जिला परिषद फंड होना चाहिए, उसी प्रकार एक ग्राम पंचायत का भी होना चाहिए, उसी प्रकार एक पंचायत समिति का भी होना चाहिए भाई। यहाँ पे थोड़ी सी बात कर लेते हैं तो भाई कौन सी धारा के अंतर्गत भाई, तो धारा उनतालीस के अंतर्गत, नीचे लिख देते हैं भाई, धारा उनतालीस के अंतर्गत हर ग्राम पंचायत का, हर ग्राम पंचायत का एक ग्राम फंड होना चाहिए। उस प्रकार धारा अट्ठानवे के अंतर्गत, धारा अट्ठानवे के अंतर्गत एक हर पंचायत समिति का भी एक पंचायत समिति फंड होना चाहिए। उसी प्रकार धारा 145 के अंतर्गत यानी कि हर जिला परिषद का भी एक फंड होना चाहिए। तो तीनों के बारे में लिख देते हैं भाई, तीनों की निधि की बात हुई है, निधि यानी कि फंड की बात हुई है, तीनों के फंड की बात इनके अंदर हुई है। इसके बाद बात करते हैं धारा एक सौ छियालीस, छियालीस में निधि के प्रयोग यानी कि एप्लीकेशन ऑफ the जिला परिषद फंड। इसी प्रकार यानी कि पंचायत समिति में भी तो होगा। पंचायत समिति में क्या है भाई, तो पंचायत समिति में लिख लीजिए कि धारा सौ भाई, धारा सौ और धारा एक सौ, एक सौ छियालीस भाई, दो ही लिख लीजिए भाई। सौ के अंदर क्या है कि पंचायत समिति के फंड की बात हुई है, पंचायत समिति के जो एप्लीकेशन ऑफ the panchayat समिति फंड की बात हुई है, और धारा 146 में जिला परिषद के फंड के प्रयोग की बात हुई है, एप्लीकेशन ऑफ जिला परिषद फंड। तो सौ की धारा हमने बहुत बार डिस्कस की है, application of the panchayat samiti fund भाई, ठीक है। इसके बाद में बात करते हैं भाई धारा एक सौ सैंतालीस, एक सौ सैंतालीस में करादान की शक्ति यानी कि टैक्स लगाने की शक्ति, तो टैक्स लगाने तो ग्राम पंचायत भी तो कोई टैक्स लगाती है, उसी प्रकार पंचायत समिति भी तो कोई टैक्स लगाती है, उसी प्रकार जिला परिषद भी टैक्स लगाती है। कौन कौन सी धाराएं होंगी भाई? तो धारा इकतालीस के अंतर्गत तो ग्राम पंचायत टैक्स लगाती है, धारा अट्ठासी के अंतर्गत कौन लगाता है? पंचायत समिति टैक्स लगाती है, और धारा एक सौ सैंतालीस के अंतर्गत कौन टैक्स लगाता है भाई? धारा एक सौ सैंतालीस के अंतर्गत जिला परिषद टैक्स लगाती है। तो इन सभी की जो करादान की शक्ति है वो इसके अंदर दी गई। आज की क्लास भी थोड़ी लंबी होने वाली है, लेकिन आप ये सब पढ़ के इतना जरूर आपको आइडिया हो जाएगा कि आपको पंचायती राज से पढ़ना क्या है, पढ़ना क्या है, क्योंकि आपको जहां भी कराया जाएगा क्या होगा, एक क्लास के अंदर बहुत ही एक्साइटमेंट के साथ लोग आते हैं। क्या करेंगे, पहली क्लास में कराएंगे कि आपको भाई आप ये धाराएं याद कर लो, फिर दूसरी क्लास में गायब हो जाते हैं। हमने पहली क्लास में ये बात कही थी कि आज हम जो क्लास स्टार्ट कर रहे हैं हम लास्ट तक आपके साथ रहेंगे, लास्ट तक दो सौ अस्सी धाराएं जब तक कंप्लीट नहीं हो जाएंगी, जब तक आपको हमारे हमारी तरफ से तो कभी भी हो जाएंगी, लेकिन आप लोगों को याद होंगी या नहीं होंगी, तो जब तक आपको याद नहीं होंगी आपके साथ हम रहेंगे और आपको पूरा पंचायती राज हम पढ़ाएंगे भाई। ठीक है भाई। तो भाई क्या है कि देखिए भाई कितने क्वेश्चन हो गए, आप नोट कीजिए या फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए भाई। ठीक है भाई, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है देखते हैं भाई। दस क्वेश्चन करेंगे भाई, लंबी क्लास होने वाली है भाई। साथ साथ में भाई वीडियो को शेयर जरूर करते रहें भाई। भाई जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब करें भाई, देख लें भाई जिसने सब्सक्राइब नहीं किया है, और इसके साथ में अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें भाई, और कमेंट भी जरूर करें भाई। ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन दिया गया है कि जिला परिषद की कौन सी धारा में जिला परिषद को भंग करने की बात हुई है, यानी कि डिजोल्यूशन ऑफ the जिला परिषद की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है भाई, तो ये हमें बताना है भाई। तो भाई आपको यह भी पता है कि पंचायत समिति को भी भंग करने की बात हुई थी भाई, उसी प्रकार जिला परिषद को भी भंग करने की बात हुई है भाई। तो भाई देखिए कि धारा एक सौ बावन भाई, सेकंड है कि धारा कौन सी है भाई, धारा एक सौ अट्ठावन भाई। ये भाई सोच समझ के लिखनी पड़ती हैं धाराएं, क्योंकि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट लिखनी है हमें, डायरेक्ट ऐसे नहीं लिखनी। तो फोर्थ है भाई धारा एक सौ साठ भाई, धारा एक सौ साठ भाई। ठीक है, देखिए धारा एक सौ बावन, धारा एक सौ अट्ठावन और धारा एक सौ उनसठ और धारा एक सौ साठ, तो कौन सी धारा होगी भाई? तो इसके अंदर जो आपका ऑप्शन होगा वो है भाई धारा एक सौ अट्ठावन। धारा एक सौ अट्ठावन, धारा एक सौ अट्ठावन के अंतर्गत जिला परिषद को भंग करने की बात हुई है। धारा एक सौ अट्ठावन के अंतर्गत जिला परिषद को भंग करने की बात हुई है। तो भाई इसके साथ में और भी तो बातें करते हैं। उस प्रकार पंचायत समिति में भी भंग करने की बात हुई थी। याद कीजिए दोस्तों, पंचायत समिति में भी भंग करने की बात हुई थी। धारा कौन सी थी? धारा एक सौ दस थी। धारा एक सौ दस के अंतर्गत पंचायत समिति के भंग की बात हुई थी। धारा एक सौ ग्यारह के अंतर्गत जब पंचायत समिति को भंग किया जाएगा तो उसके परिणाम क्या होंगे?
और धारा 114 के अंतर्गत जब पंचायत समिति दो पंचायत समिति के बीच में विवाद हो जाए तो उसकी बात भी हमने लास्ट मॉक टेस्ट में बहुत अच्छे से डिस्कस की है, ठीक है। एक सौ अट्ठावन भाई, एक सौ अट्ठावन में क्या है कि भाई जिला परिषद को भंग करना भाई, क्या है भाई, जिला परिषद को भंग करना, जिला परिषद को भंग करना भाई, जिला परिषद को भंग करना कौन सी धारा के अंतर्गत है? धारा एक सौ अट्ठावन के अंतर्गत है। अब भाई धारा एक सौ उनसठ के अंदर प्रस्ताव को रद्द करने की बात हुई है, किसके भाई? जिला परिषद के। जिला परिषद अगर कोई प्रस्ताव को पारित करती है तो उसके प्रस्ताव को रद्द किया जा सकता है, सस्पेंड किया जा सकता है, जब उन्हें लगे कि ये लीगली तरीके से सही नहीं है, तो जिला परिषद के प्रस्ताव को रद्द करना भाई, प्रस्ताव को निलंबित करना यानी कि सस्पेंड करना कुछ टाइम के लिए, या फिर रद्द करना भाई, या फिर रद्द करना। कौन सी धारा के अंतर्गत हुआ है भाई? धारा एक सौ उनसठ के अंतर्गत। धारा एक सौ साठ में क्या बात हुई है कि भाई प्रेसिडेंट यानी कि अध्यक्ष, वाइस प्रेसिडेंट, वाइस प्रेसिडेंट और या फिर किसी मेंबर को भाई या किसी सदस्य को निलंबित करना या फिर हटाना भाई, निलंबित करना या फिर हटाना। हटाने की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है? तो धारा एक सौ साठ के अंतर्गत हुई है, धारा एक सौ साठ के अंतर्गत हुई है। अब क्वेश्चन बचता है धारा एक सौ बावन भाई, बहुत ही इंपॉर्टेंट धारा है, बहुत बार पढ़ा चुके हैं। इस धारा का हर क्लास के अंदर एक बार जिक्र जरूर होता है। हमने कहा था कि धारा एक सौ दो पंचायत समिति की किसकी बात हुई है? बजट की बात हुई है, यानी कि वार्षिक व्यय और वार्षिक आय के बारे में बात हुई है, यानी कि जिसको बजट बोलते हैं, annual estimate of the income and expenditure, यानी कि जिला परिषद के बजट की बात हुई है। जिला परिषद के बजट की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है? तो हम कहेंगे कि भाई धारा एक सौ बावन भाई, धारा एक सौ बावन, धारा एक सौ बावन में क्या है? जिला परिषद के बजट की बात हुई है। अब इसके साथ में थोड़ा थोड़ा और ले लेते हैं भाई। इस तरीके से बजट की बात पंचायत समिति में कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है? इंपॉर्टेंट धाराएं हैं भाई। एक सौ दो में तो पंचायत समिति की हुई है और एक सौ बावन में किसकी बात हुई है? साथ साथ में नोट करते रहे भी, क्योंकि ये चीजें याद नहीं रहेंगी थोड़े टाइम के बाद। एक सौ दो में पंचायत समिति के बजट की बात हुई है, धारा एक सौ बावन में जिला परिषद के बजट की बात हुई है। उसी प्रकार अगर हम यहाँ पे बात करें धारा एक सौ अट्ठावन में किसके जिला परिषद को भंग करने की बात हुई है, उसी प्रकार पंचायत समिति में भी तो कोई धारा है जिसके अंतर्गत पंचायत समिति को भंग करने की बात हुई है, तो धारा एक सौ दस है भाई, धारा एक सौ दस है और धारा एक सौ अट्ठावन है भाई, धारा एक सौ अट्ठावन है भाई, ठीक है भाई। अब ये हो गए भी हमारे क्वेश्चन, थोड़ा थोड़ा हम रिलेट करके चल रहे हैं भाई, ठीक है, ठीक है भाई। तो चार क्वेश्चन हमारे हो गए, इसके बाद आगे की तरफ बढ़ते हैं। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं भाई इसका, जितने भी इंपॉर्टेंट जो बातें हैं वो हम बता रहे हैं भाई साथ साथ में, ठीक है, जितना हो सकता है। चलो भाई अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है?
इसके साथ में दोस्तों जो लास्ट ईयर जो पूछे गए हैं क्वेश्चन, आपके लास्ट ईयर नहीं इसी साल पूछे गए हैं, अभी जो नौ दस तारीख को एग्जाम हुआ है, तो उसको भी बहुत बारीकी से डिस्कस करेंगे, उस पेपर का बहुत ही आकलन करेंगे। दोस्तों इसके साथ में एक इन्फॉर्मेशन और देते हैं, दे देते हैं भाई आपको कि हम सोच रहे हैं कि उसके अंदर जो साइंस के क्वेश्चन पूछे गए हैं, आपके साइंस के क्वेश्चन पूछे गए हैं, तो साइंस के क्वेश्चन जितने भी, जैसे फिजिक्स के हो गए भाई, जितने केमिस्ट्री के हो गए भाई, जितने बायोलॉजी के हो गए भाई, ठीक है, बायोलॉजी से ज़्यादा क्वेश्चन आए तो नहीं, लेकिन फिजिक्स और केमिस्ट्री से रिलेटेड और जितने भी आपके पास क्वेश्चन पूछे थे उनके ऊपर भी एक आपके को वीडियो प्रोवाइड की जाएगी भाई। उसमें आपको यह बताया जाएगा कि आपको क्या पढ़ना है साइंस के अंदर, क्या नहीं पढ़ना है, क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। साइंस के स्टूडेंट के लिए अलग से, साइंस के स्टूडेंट को तो पढ़ना ही पड़ेगा भाई साइंस से, लेकिन जो आर्ट के स्टूडेंट हैं उनके लिए कुछ महत्वपूर्ण बातें साथ साथ में डिस्कस की जाएंगी कि आपके भी कुछ साइंस के अंदर नंबर बन सके भाई। क्योंकि Hssc के अंदर ये तो आप समझ लीजिए कि ये टेंथ लेवल की तो साइंस नहीं आती भाई, जो भी साइंस आती है किस लेवल की आती है, इलेवंथ और ट्वेल्थ की आती है भाई, इलेवंथ और ट्वेल्थ की आती है। तो अब की बार मैथ तो बहुत ईजी आया है भाई हरियाणा ग्राम सचिव में, लेकिन आप ये मत समझें कि अब की बार भी ईजी आएगा, ये मत समझें, क्योंकि Hssc अपने दोबारा वही रूप लेगा, मैथ का वही रूप लेगा, क्योंकि अब ये है कि लोग मैथ नहीं पढ़ेंगे तो फिर दोबारा वही मुश्किल क्वेश्चन देने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं भाई। तो भाई आप कमेंट बॉक्स में ये बताएं कि साइंस की क्लास किससे कितने लोग सहमत हैं और कितने लोग सहमत नहीं हैं, क्योंकि पूरी एक क्लास करेंगे जिसके अंदर जितने भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उनको बिल्कुल बारीकी से हम डिस्कस करेंगे। हम साइंस बहुत अच्छे तरीके से पढ़ा सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हमारा बैकग्राउंड भी साइंस का ही है, ज़्यादा बैकग्राउंड साइंस का है, फिजिक्स से हमारा बहुत अच्छा मतलब लिंक है भाई, ठीक है। तो भाई क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच में क्या दिया हुआ है कि जिला परिषद में आरक्षित सीटों की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है। जिला परिषद में रिजर्वेशन ऑफ सीट की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है। दोस्तों याद कीजिए पंचायत समिति में भी रिजर्वेशन की बात हुई थी, याद कीजिए दोस्तों ग्राम पंचायत में भी रिजर्वेशन की बात हुई है। तो तीनों को वन बाय वन डिस्कस करते हैं भाई। देखिए भाई पहला ऑप्शन है कि भाई धारा नौ भाई, धारा नौ। सेकंड ऑप्शन है भाई धारा उनसठ भाई, धारा उनसठ भाई। थर्ड ऑप्शन है भाई धारा 120 भाई, धारा 120 भाई। और फोर्थ ऑप्शन है कि बात धारा 121 भाई, धारा 121 भाई। देखिए भाई वन बाय वन डिस्कस करते हैं, इसके अंदर क्या पढ़ेंगे भाई हम। दो मिनट रुकिए भाई, लाइट की प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है भाई। देखिए धारा नौ है, धारा नौ में क्या है, धारा उनसठ में क्या है, धारा 120 में क्या है और धारा 121 में क्या है, तो सभी को डिस्कस करेंगे। यहां पे क्या है कि पूछा गया है कि रिजर्वेशन ऑफ सीट यानी कि जिला परिषद के अंदर कौन सी धारा के अंतर्गत बात हुई है, तो हम कहेंगे भी धारा 120। धारा 120 के अंदर आरक्षित सीटों की बात हुई है। किसकी आरक्षित सीटें भाई? जिला परिषद की आरक्षित सीटें, जिला परिषद की आरक्षित सीटें। आरक्षित सीटों से हमने बहुत अच्छी वीडियो बनाई है सभी से रिलेटेड आरक्षित सीटें भाई। साथ साथ में हमने आरक्षित जो जितना भी जो टॉपिक है इसको बहुत अच्छे से डिस्कस किया है। अभी जो संशोधन हुआ है 2020 में उसको भी हमने बहुत अच्छे तरीके से बताया है, और जिसमें क्या है कि आरक्षित से रिलेटेड कुछ बदलाव किए गए हैं। महिलाओं को 50% आरक्षण दिया गया है, जो भी शेड्यूल्ड कास्ट है उसको अपनी पॉपुलेशन के हिसाब से दिया गया है, या फिर इसके साथ में ये भी बताएं कि भाई ओबीसी को 8% आरक्षण दिया गया है, उनकी सीटें कम से कम दो तो होंगी ही, 8% में ज़्यादा होंगी तो वो लगाई जाएंगी, अगर दो ज़्यादा होंगी तो दो लगाई जाएंगी। इस तरीके से बहुत अच्छे तरीके से हमने इसको पढ़ा है भाई, आप जाके चेक कर सकते हैं। जिला परिषद की आरक्षित सीटों की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है? धारा 120 के अंतर्गत हुई है। उसी प्रकार पंचायत समिति में भी तो बात हुई है, पंचायत समिति की आरक्षित सीटें भाई, पंचायत समिति की आरक्षित सीटें भाई, आरक्षित सीटें भाई, ठीक है। धारा 9 में क्या है कि भाई ग्राम पंचायत में रिजर्वेशन की बात हुई है भाई, ग्राम पंचायत में भाई, ग्राम पंचायत में रिजर्वेशन की बात हुई है भाई, यानी कि आरक्षण की बात हुई है, सीटों के आरक्षण की बात हुई है, ठीक है भाई। अब बात करते हैं धारा 121। धारा 121 याद कीजिए दोस्तों, जिस टाइम पे भी जिस टाइम पे भी पंचायत समिति में आपने देखा कि धारा उनसठ के अंतर्गत क्या बात हुई है, आरक्षित सीटों की बात हुई है, उसी प्रकार अगली धारा थी कि भाई पहली मीटिंग, पंचायत समिति की पहली मीटिंग में क्या होगा, चेयरमैन और वाइस चेयरमैन यानी कि सभापति व उपसभापति का चुनाव होगा। उसी प्रकार धारा 120 से एक आगे बढ़ते हैं तो धारा 121 जिसके अंदर क्या है कि जिला परिषद की पहली बैठक भाई, जिला परिषद की पहली बैठक। दोस्तों साथ में थोड़ा रिलेट करके पढ़ेंगे तो तो मतलब क्या है कि ज्यादा मुश्किल नहीं होगा। अब ऐसे याद करने लगे तो ये इतना ज्यादा मुश्किल है भाई, ठीक है। जिला परिषद की पहली बैठक, जैसे हम बता रहे हैं कि सभी धाराएं आपको याद तो हो जाएंगी भाई, याद तो हो जाएंगी, लेकिन थोड़ा सा आपको रिलेट करना पड़ेगा भाई। याद करना एक वो नहीं है भाई, अगर आपको याद है अब एग्जाम के अंदर कुछ क्वेश्चन गलत हो गए भाई फिर क्या फायदा है भाई, ठीक है। थोड़ा सा रिलेट करके, ऐसा जरूरी नहीं है कि हमें सभी धाराएं याद करनी है, लेकिन इंपॉर्टेंट धाराएं जैसे कि डिजोल्यूशन की बात हुई है तो तीनों के अंदर हम डिजोल्यूशन की बात करेंगे, आरक्षण की बात है तो तीनों के अंदर हम आरक्षण की बात करेंगे, कोरम की बात है तो कोरम भी हम तीनों के अंदर बात करेंगे, कार्य व कर्तव्यों की बात है बात करेंगे, समिति की है तीनों के अंदर बात करेंगे। तो इस तरीके से हमें रिलेट करना है, ठीक है। धारा 120 में आरक्षित सीटें हो गया अभी, धारा 121 जिला परिषद की पहली बैठक की बात हुई है भाई, ठीक है। ये भाई क्वेश्चन नंबर क्या था, पांच था भाई, क्वेश्चन नंबर पांच भाई।
इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। आज भी क्लास लंबी होगी लेकिन क्या करें, करेंगे भाई आप। अब की बार कोई धारा का क्वेश्चन नहीं है, अब की बार एक जनरल क्वेश्चन है। क्वेश्चन है कि जिला परिषद की कमेटीज का एक्स ऑफिस सेक्रेटरी कौन होता है, यानी कि पदेन सचिव, यानी कि जिला परिषद की समिति का पदेन सचिव कौन होता है, पदेन सचिव कौन होता है, या फिर हम ये भी कह सकते हैं एक्स ऑफिस सेक्रेटरी कौन होता है भाई जिला परिषद की कमेटीज का भाई, कमेटीज का, ठीक है। तो भाई ऑप्शन क्या है, ऑप्शन है भाई पहला डीसी भाई, दूसरा है भाई मुख्य सीईओ मुख्य कार्यकारी अधिकारी, तीसरा ऑप्शन है, इंग्लिश में लिखते हैं भाई अब की बार, ठीक है, मुख्य कार्यकारी अधिकारी या फिर ईओ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर या फिर अध्यक्ष भाई यानी कि प्रेसिडेंट भाई, यानी कि प्रेसिडेंट भाई, ठीक है भाई। तो डीसी को क्या बोलते हैं भाई, आयुक्त बोलते हैं भाई, या तो आयुक्त होगा या फिर क्या होगा, मुख्य कार्यकारी अधिकारी होगा भाई, मुख्य कार्यकारी अधिकारी। ये आयुक्त नहीं भाई, कमिश्नर होता है भाई, आयुक्त उपायुक्त होता है, डिप्टी उपायुक्त भाई, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं भाई प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट को क्या बोलते हैं भाई हम, अध्यक्ष बोलते हैं, ये अध्यक्ष हो गया भाई, अध्यक्ष हो जाएगा। और इसके साथ में एग्जीक्यूटिव ऑफिसर यानी कि कार्यकारी अधिकारी भाई, कार्यकारी अधिकारी। बताइए कि भाई जो जिला परिषद जिस धारा एक सौ उनतालीस के अंतर्गत, जिला परिषद धारा एक सौ उनतालीस के अंदर अपनी कमेटीज का गठन करती है, कमेटी दी नहीं हुई कौन सी कमेटी का गठन करेगी, लेकिन अपने कार्यों के अनुसार किसी भी कमेटी का गठन कर सकती है। तो भाई उन सभी कमेटीज का एक्स ऑफिस सेक्रेटरी यानी कि पदेन सचिव कौन होगा, तो आपका राइट आंसर इसके अंदर हो जाएगा मुख्य कार्यकारी अधिकारी भाई। क्या हो जाएगा भाई, मुख्य कार्यकारी अधिकारी हो जाएगा। और मुख्य कार्यकारी अधिकारी या तो एडीसी को बनाया जाता है यानी कि अतिरिक्त उपायुक्त को बनाया जाता है, या फिर कोई और अन्य अधिकारी जो कि सरकार चुन सकती है भाई, जो कि सरकार चुन सकती है। कौन सी धारा के अंतर्गत, धारा एक सौ तैंतीस के अंतर्गत, धारा एक सौ तैंतीस के अंतर्गत भाई, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जिला परिषद के सदस्यों को वोटर्स के द्वारा हटाना कौन सी धारा के अंतर्गत बात हुई है? यानी कि दोस्तों क्वेश्चन हमने इस तरीके से बनाया है, वैसे ये धारा नहीं है। हमने कहा है कि जिला परिषद के सदस्यों को जब हटाना हो, हटाना हो लेकिन वो पावर उनके वोटर्स को दी गई है भाई, तो ये कौन सी धारा के अंतर्गत है? दोस्तों दो हज़ार बीस में चलिए संशोधन हुआ है राइट टू रिकॉल, लेकिन राइट टू रिकॉल जितना भी किया गया है वो उनके कार्यकाल के अंदर शामिल किया गया है, कार्यकाल के अंदर शामिल किया गया है। देखिए बता देते हैं थोड़ा सा, धारा 10 के अंतर्गत सरपंच के कार्यकाल की बात हुई है, धारा बासठ के अंतर्गत यानी कि चेयरमैन और वाइस चेयरमैन के कार्यकाल की बात हुई है। उसी प्रकार धारा 123 में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष के कार्यकाल की बात हुई है। इन तीनों धाराओं के अंदर ही संशोधन किया गया है राइट टू रिकॉल में, ठीक है। तो कार्यकाल के अंदर, कार्यकाल में लिखा गया, उसमें लिखा गया है कि इन सभी का जो कार्यकाल जब तक इस इनको ना हटाया जाए इनका कार्यकाल पांच साल का रहेगा, इनका कार्यकाल पांच साल का रहेगा। लेकिन जब इनको हटाया जाएगा तो फिर क्या होगा, फिर, फिर तो पांच साल का नहीं रहेगा भाई, ठीक है। तो ये हटाने की बात भी, जो मेंबर्स को हटाने की बात भी उन्हीं के कार्यकाल में दी गई है, उन्हीं के कार्यकाल में दी गई है, लेकिन वो पावर किसको दी गई है, वोटर्स को दी गई है। तो भाई जिला परिषद के सदस्यों को वोटर्स के द्वारा हटाना किस धारा के अंतर्गत आता है भाई, तो पहला ऑप्शन लिख लीजिए भाई धारा दस भाई, धारा दस। दूसरा है धारा बासठ ए भाई, धारा बासठ ए भाई, और थर्ड है कि धारा एक सौ तेईस ए भाई। अब ये ए से देखिए भी क्या है, मतलब अलग से कहीं पे नहीं बताया जाएंगे भी आपको, ये ये चीजें आपको कहीं पे भी नहीं बताई जाएंगी, क्योंकि आपको क्या है कि पीछे की चीज आपको नोट्स मिलेंगे। आप किसी भी स्टडी ग्रुप में चले जाइए, आज ये कहेंगे कि आज आपको पूरी पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाएगी सभी की, लेकिन आप उनको खोल के देख लीजिए, क्योंकि उनके अंदर क्या है कि वही एक तिहाई महिलाओं का आरक्षण दिया गया है, मतलब कि अपडेट नहीं है, और जब तक अपडेट नहीं है क्वेश्चन अपडेटेड ही पूछे जाते हैं भाई, ठीक है। धारा दस में सरपंच के कार्यकाल की बात हुई है भाई, तो सरपंच के कार्यकाल में सरपंच को हटाने की भी बात होगी राइट टू रिकॉल से भाई। तो राइट टू रिकॉल क्या है कि भाई सरपंच के लिए कौन सी धारा के अंतर्गत आता है भाई, धारा दस के अंतर्गत आता है, धारा दस के अंतर्गत आता है। लेकिन इसका जो आंसर होगा हमारा हटाने का है, तो ये भाई जिला परिषद के एक सौ तेईस से आ जाएगा, एक सौ तेईस से आ जाएगा, क्योंकि एक सौ तेईस धारा एक सौ सोलह से एक सौ साठ तक किसकी है, जिला परिषद की धारा है, और सभी धाराएं कोई पंचायत समिति की है, कोई ग्राम पंचायत की है भाई, ठीक है। इसमें जो बात हुई है सरपंच के कार्यकाल की बात हुई है, सरपंच के कार्यकाल की बात हुई है, सरपंच के कार्यकाल की बात हुई है भाई, ठीक है। धारा बासठ ए में सदस्यों के कार्यकाल की बात हुई है। देखिए भाई चुने हुए सदस्यों के कार्यकाल की बात हुई है, याद रखना भाई इसी के अंदर राइट टू रिकॉल है भाई, इसी के अंदर राइट टू रिकॉल है, राइट टू रिकॉल भाई, राइट टू रिकॉल है। राइट टू रिकॉल में उसके सदस्यों को यानी कि वोटर्स को अपने सदस्यों को हटाने का यानी कि अधिकार दिया गया है, अधिकार दिया गया है। ये कहां पे दिया गया है भाई, पंचायत समिति के सदस्यों का कार्यकाल भाई, यहां पे लिख देते हैं भाई पंचायत समिति भाई, पंचायत समिति के सदस्यों का कार्यकाल। और धारा एक सौ तेईस में जिला परिषद भाई, जिला परिषद के सदस्यों का कार्यकाल, जिला परिषद के सदस्यों का कार्यकाल, सदस्यों का कार्यकाल, ठीक है भाई। और इसमें क्या है, धारा इक्यावन है, धारा इक्यावन में क्या है कि सरपंच व सरपंच व पंच को निलंबित करना या हटाना, पंच को निलंबित करना निलंबित करना व हटाना भाई, वह हटाना कौन सी धारा के अंतर्गत है? धारा इक्यावन के अंतर्गत बात हुई है। धारा इक्यावन में सर्वोच्च पंच को निलंबित करना व हटाना बात हुई है। सरपंच के कार्यकाल की यहाँ पे बात हुई है। पंचायत समिति के सदस्यों के कार्यकाल की बात यहाँ पे हुई है, इसके कार्यकाल की बात यहाँ पे हुई है। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन हटाने की बात है वोटर्स के द्वारा, तो इसके अंदर भी राइट टू रिकॉल है, राइट टू रिकॉल में भी हटाने की बात हुई है। तो क्वेश्चन कुछ भी हो, आपका आंसर क्या रहेगा यहाँ पे? धारा 123 ए रहेगा, धारा 123 ए रहेगा। कंफ्यूज, इस बात में कंफ्यूजन ना लें भाई, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर आठ को डिस्कस करते हैं भाई, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं भाई इसका। यहां भी हटाने की बात दो जगह हुई है। देखिए, एक तो उनके कार्यकाल के अंदर, जो कार्यकाल के अंदर जो हटाने की बात है, यहां पे हमने जो लिखा है इन्हीं ऑप्शन के अंदर, कार्यकाल के अंदर जो हटाने की बात हुई है वो कौन हटाएंगे भाई? वो उनके वोटर्स हटाएंगे, वोटर्स हटाएंगे। धारा दस में वोटर्स हटाएंगे, या फिर धारा एक सौ, धारा बासठ ए में वोटर्स हटाएंगे, धारा एक सौ तेईस ए में वोटर्स हटाएंगे। लेकिन अब बात आते हैं धारा बासठ के ऊपर, यानी कि चेयरमैन और वाइस चेयरमैन को कौन हटाएगा भाई? उनके जो सदस्य हैं वो हटाएंगे, जिन सदस्यों ने उसको चुना है वही हटाएंगे भाई। यानी कि एक पंचायत समिति में कितने चुने हुए निर्वाचित सदस्य उसको हटाएंगे भाई, ठीक है। लेकिन अगर उसी प्रेसिडेंट को वो किस वार्ड से चुना गया है उस वार्ड से हटाना है तो उसके क्या है वो वोटर्स हटाएंगे भाई, उसको वोटर्स हटाएंगे भाई। अब क्वेश्चन नंबर आठ है भाई, क्वेश्चन नंबर आठ है। क्वेश्चन नंबर आठ में क्या दिया गया है? जिला परिषद में कराधान की शक्ति की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है? जिला परिषद में कराधान की शक्ति की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है? तो भाई बात करते हैं, पहली धारा है भाई धारा 145 भाई, धारा 145। साथ में ही बता देते हैं भाई, इसमें जिला परिषद के निधि की बात हुई है, हमने पहले भी पढ़ा है। जिला परिषद की निधि भाई, जिला परिषद की निधि यानी कि पैसे की बात हुई है भाई, जिला परिषद की निधि की बात हुई है। सेकंड ऑप्शन में चलते हैं धारा एक सौ सैंतालीस भाई, धारा एक सौ सैंतालीस को छोड़ देते हैं भाई एक बार। इसके बाद धारा एक सौ बावन, एक सौ बावन भाई, इसके साथ में धारा एक सौ तिरपन भाई, धारा एक सौ तिरपन भाई, धारा एक सौ तिरपन भाई, ठीक है। ये होगी भाई कि आपकी क्या बात हुई है भाई, क्वेश्चन क्या था भाई, क्वेश्चन ही भूल गए भाई। क्वेश्चन है कराधान की शक्ति भी, कराधान की शक्ति की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है? तो धारा 145 में तो क्या है जिला परिषद की निधि की बात हुई है, धारा एक सौ सैंतालीस आपका राइट आंसर होगा, यानी कि जिला परिषद के, जिला परिषद में कराधान की शक्ति भी, कराधान की शक्ति की बात कौन सी धारा में हुई है? तो धारा 145 में, एक सौ सैंतालीस में हुई है भाई। अब धारा एक सौ बावन है, धारा एक सौ बावन में हमने कहा था कि बजट की बात हुई है भाई, तो जिला परिषद के बजट की बात हुई है, जिला परिषद के बजट की बात हुई है। दोस्तों आज जिला परिषद तक चार मॉक टेस्ट के अंदर, चार मॉक टेस्ट के अंदर यानी कि जिला परिषद तक हमारा रिवीजन हो जाएगा। ये जितनी इंपॉर्टेंट धाराएं थे हो चुकी हैं। इसके बाद में हमारी जो क्लासेज हैं, एक क्लास पूरी जो हरियाणा ग्राम सेवक के एग्जाम में पूछे गए हैं, पांच मॉक टेस्ट होंगे भाई। इसके बाद में हम इलेक्शन को पढ़ेंगे और फिर बाद में इलेक्शन के मॉक टेस्ट लेके आएंगे भाई। ये हम अभी क्लैरिफाई कर देते हैं भाई। जिला परिषद के और धारा एक सौ तिरपन में क्या है कि खातों की बात हुई है, खातों की बात हुई है यानी कि अकाउंट्स की बात हुई है। किसकी बात हुई है? अकाउंट्स की बात हुई है। कौन सी धारा के अंतर्गत? धारा एक सौ तिरपन के अंतर्गत भाई। ठीक है भाई। तो एक सौ पैंतालीस में जिला परिषद निधि की बात हुई है, धारा एक सौ सैंतालीस में जिला परिषद के कराधान की शक्ति की बात हुई है, धारा एक सौ बावन में जिला परिषद के बजट की बात हुई है, धारा एक सौ तिरपन में खातों की बात हुई है। और साथ साथ में यहाँ पे ये भी लिख देते हैं कराधान की शक्ति का अगर क्वेश्चन है तो भाई क्या होगा भाई इसका? कराधान की शक्ति धारा इकतालीस में ग्राम पंचायत की है, अट्ठासी के अंदर पंचायत समिति की है और एक सौ सैंतालीस के अंदर इसमें बात हुई है। उसी प्रकार निधि की अगर बात करें तो निधि में भी लिख सकते हैं धारा उनतालीस के अंतर्गत, धारा अट्ठानवे के अंतर्गत और धारा एक सौ पैंतालीस के अंतर्गत। और इसी प्रकार अगर ये लिखें धारा एक सौ बावन के साथ में अगर यहाँ पे लिखते हैं तो धारा एक सौ दो में पंचायत समिति के बजट की बात हुई है, पंचायत समिति के बजट की बात हुई है। स्क्रीनशॉट ले सकते हैं भाई, ठीक है। देखिए भाई अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन दिया गया है। अगले क्वेश्चन में पूछा गया है आपसे कि जैसे हमने पंचायत समिति में पढ़ा था कि पंचायत समिति में ज्यादा से ज्यादा सदस्य कितने हो सकते हैं, कम से कम सदस्य कितने हो सकते हैं, उसी प्रकार जिला परिषद में भी एक क्वेश्चन बनता है कि जिला परिषद में कम से कम कितने सदस्य हो सकते हैं और ज्यादा से ज्यादा कितने सदस्य हो सकते हैं। क्वेश्चन अगला क्वेश्चन है, जिला परिषद में निर्वाचित सदस्यों की संख्या कितनी हो सकती है भाई? जिला परिषद में चुने हुए सदस्यों की संख्या कितनी हो सकती है? तो भाई आप डायरेक्ट याद रखें भाई, कम से कम होंगे दस और ज्यादा से ज्यादा कितने होंगे, तीस होंगे भाई। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जिला परिषद के गठन की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है? जिला परिषद के गठन की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है? तो पहला ऑप्शन है धारा एक सौ सत्रह भाई, एक सौ सत्रह से ही धाराएं स्टार्ट होती हैं, पहली धारा में ही गठन की बात हुई है, ऑप्शन यही रहेगा भाई, आंसर यही रहेगा, मतलब धारा एक सौ अठारह भाई, धारा एक सौ अठारह भाई, और तीसरा है धारा एक सौ उन्नीस भाई, इनको थोड़ा सा डिटेल में आपको बता देंगे भाई। धारा एक सौ बीस में भाई, धारा एक सौ बीस में यानी कि ये बात हुई है भाई। देखिए भाई धारा एक सौ सत्रह से जिला परिषद स्टार्ट होती है। जिला परिषद की पहली धारा क्या है? पहली धारा है कि भाई जिला परिषद के गठन की बात हुई है, लेकिन पंचायत समिति में ऐसा नहीं है। पंचायत समिति में कहा गया है कि पहले जिले को ब्लॉक के अंदर बांटा जाएगा। धारा स्टार्ट होती है पिचपन से, तो पिचपन की धारा ब्लॉक की है, छप्पन की धारा पंचायत समिति के गठन की है। यहाँ पे धारा एक सौ सत्रह से स्टार्ट होती है और पहली धारा ही गठन के का बात करती है। तो धारा एक सौ सत्रह में कहा गया है कि भाई हर जिले के ऊपर क्या होगा, एक जिला परिषद का गठन होगा। क्या होगा भाई? जिला परिषद का गठन होगा भाई।
जिला परिषद का गठन कौन सी धारा के अंतर्गत होगा भाई? तो वही धारा 117 के अंतर्गत होगा। अब बात करते हैं भाई धारा 118। अब भाई क्या हुआ कि गठन हो गया तो भाई संरचना यानी कि कौन कौन होगा भाई, तो क्या होगा जिला परिषद की संरचना भाई, जिला परिषद। दोस्तों अब जब हम पढ़ रहे थे साथ साथ में तब आपको आपको समझना था, लेकिन अब आपको क्या करना है, याद करना है। उस टाइम पे अगर आपने अच्छे से, बहुत अच्छे से समझा है, कुछ बच्चों के पास हमने कोई क्वेश्चन पूछे हैं तो उनका आंसर भी आया है, तो उनके लिए तो ये सोच लीजिए कि हरियाणा ग्राम सचिव मतलब आपके लिए तैयार हो चुका है, आपको इतनी ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत नहीं है। धारा 117 में जिला परिषद के गठन की बात हुई है, धारा 118 में जिला परिषद की संरचना की बात हुई है, यानी कि जिला परिषद में कौन कौन होता है। धारा 119 में क्या है कि निर्वाचित सदस्यों की बात हुई है, निर्वाचित यानी कि चुने हुए सदस्यों को निर्वाचित सदस्य बोलते हैं भाई, निर्वाचित सदस्यों की बात हुई है भाई, निर्वाचित सदस्य लिख देते हैं भाई, सदस्य। धारा 120 में क्या है भाई, तो धारा 120 में तो अभी अभी पढ़ा है कि आरक्षित सीटों की बात हुई है, आरक्षित सीटों की बात हुई है, सीटों की बात हुई है। धारा 117 में जैसे कि किसका गठन की बात थी भाई, जिला परिषद के गठन की बात थी। उसी प्रकार अगर पंचायत समिति में देखा जाए तो ये कहां पे आके चलती है, धारा छप्पन भाई। धारा छप्पन में किसकी बात हुई है, पंचायत समिति के गठन की भाई, पंचायत समिति के गठन की बात हुई है, के गठन की बात हुई है, के गठन की बात हुई है। धारा 118 में आइए भाई, जिला परिषद की संरचना भाई, उसी प्रकार धारा छप्पन है तो धारा सत्तावन में भाई पंचायत समिति की संरचना भाई, पंचायत समिति की संरचना की बात हुई है। अब बात आइए कि भाई धारा 119, उसी प्रकार धारा अट्ठावन में आ जाओ भाई, तो भाई इसके अंदर नंबर्स की बात हुई है कि भाई चुने हुए सदस्यों की संख्या अलग लिखा गया अब इसमें, चुने हुए सदस्यों की संख्या किसमें भाई, पंचायत समिति सदस्यों की संख्या किसमें भाई, भाई पंचायत समिति में। धारा 120 में आरक्षित सीटों की बात हुई है। अब इससे आगे एक आगे और बढ़ जाते हैं भाई, तो धारा उनसठ आपको याद करने के लिए देखिए दोस्तों ये है कि जब पंचायत समिति स्टार्ट हो रहा है तो उसमें भी इस तरीके से ही है, जिला परिषद है तो उसमें भी ऐसा ही है, तो ज़्यादा कंफ्यूज नहीं किया गया है, आपको याद, आप इसको याद कर सकते हैं। धारा उनसठ में आरक्षित सीटों की बात हुई है, धारा उनसठ में आरक्षित सीटों की बात हुई है भाई। दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जो जो दोस्त नए आए हैं तो भी चैनल को सब्सक्राइब कर लें भाई, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें भाई, ठीक है, नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी भाई। अब बात करते हैं भाई, ठीक है भाई, हो गया ये तो। अब थोड़ा सा एक रिवीजन दे देते हैं आपको पंचायत समिति का, पंचायत समिति का थोड़ा सा रिवीजन दे देते हैं।
दस धाराएं याद करवाएंगे भाई आपको। धारा पचपन में ब्लॉक को हर जिले के हर जिले को क्या किया जाएगा, ब्लॉक के अंदर डिवाइड किया जाएगा, यानी कि ब्लॉक के निर्माण की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है, धारा पचपन में हुई है। धारा छप्पन में क्या होगा, जब ब्लॉक बन जाएंगे तो पंचायत समिति का ब्लॉक के ऊपर गठन हो जाएगा। धारा सत्तावन में क्या है, धारा सत्तावन में कहा गया है कि भाई पंचायत समिति के अंदर की संरचना की बात हुई है कि कौन कौन से मेंबर उसके अंदर हो सकते हैं। तो भाई कौन होगा भाई, उस ब्लॉक का एमएलए होगा, और इसके साथ में कौन होगा भाई, चुने हुए सदस्य होंगे, और कौन होगा, सभापति व उपसभापति होगा। तीनों मिलकर क्या किसका निर्माण करते हैं, पंचायत समिति का निर्माण करते हैं। धारा अट्ठावन में कहा गया है कि कम से कम चुने हुए सदस्यों की संख्या ज्यादा से ज्यादा और कम से कम कितनी हो सकती है, तो कम से कम दस हो सकते हैं, ज्यादा से ज्यादा तीस हो सकते हैं। धारा उनसठ के अंदर आरक्षित सीटों की बात हुई है और धारा 160 में पहली मीटिंग की बात हुई है, जिसके अंदर सभापति व उपसभापति यानी कि चेयरमैन और वाइस चेयरमैन का चुनाव किया जाएगा। धारा इकसठ के अंतर्गत चेयरमैन व वाइस चेयरमैन की शक्तियों की बात हुई है, पावर और उसकी ड्यूटीज की बात हुई है। धारा बासठ के अंदर का क्या बात हुई है, उनके कार्यकाल की बात हुई है, सभापति व उपसभापति के कार्यकाल की बात हुई है। धारा बासठ ए के अंतर्गत उसके सदस्यों के कार्यकाल की बात हुई है और उनको हटाने की बात हुई है। धारा तिरसठ ए के नहीं, धारा तिरसठ में क्या है कि भाई छुट्टी, बिना बताए छुट्टी लेना यानी कि अनुपस्थिति की छुट्टी की बात कौन सी धारा के अंतर्गत हुई है, तो भी धारा तिरसठ में हुई है। धारा चौसठ में क्या है कि भाई चेयरमैन और वाइस चेयरमैन को क्या करना है भाई, सस्पेंड करना भाई, सस्पेंड करना यानी कि निलंबित करने की बात कौन से धारा के अंतर्गत हुई है, या किसी मेंबर को करना है तो धारा चौसठ के अंतर्गत हुई है। धारा पैंसठ के अंतर्गत क्या हुई है, कार्यकारी अधिकारी की बात हुई है, पंचायत समिति के कार्यकारी अधिकारी की बात हुई है, जो कि कौन होता है, बीडीपीओ होता है। कौन होता है भाई, बीडीपीओ होता है। और वो किसके प्रशासनिक कार्य किसके नियंत्रण में करता है, चेयरमैन के नियंत्रण में करता है, जो कि आपके हरियाणा ग्राम सेवक एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ठीक है भाई, तो भाई आज हमारे जो मॉक टेस्ट हैं वो चार मॉक टेस्ट कंप्लीट हो गए। इसके साथ में ये भी बता देते हैं क्योंकि आज लास्ट क्लास है तो थोड़ा डिटेल में बताना जरूरी है। जिला परिषद की संरचना में भी थोड़ा सा कंफ्यूज ना हो। जिला परिषद की संरचना में चुने हुए सदस्य होते हैं भाई, वार्ड से चुने हुए सदस्य होते हैं, जितनी भी जो ब्लॉक होते हैं, जो पंचायत समिति होती है उस जिले के अंदर, उन सभी के क्या होते हैं भाई, चेयरमैन यानी कि सभापति होते हैं। इसके साथ साथ में भाई जिले के ऊपर क्या है कि उस जिले के ऊपर भाई कौन एमएलए है, एक तो एमपी हो गया भाई और एक एमएलए भाई, ठीक है। तो जो डिस्ट्रिक्ट है उस डिस्ट्रिक्ट का भी तो एक एमएलए होता है, ठीक है। तो एक वो एमएलए होगा, एक एमपी होगा, और इसके साथ साथ में अध्यक्ष और उपाध्यक्ष होंगे। ये चारों मिलकर किसका निर्माण करते हैं, जिला परिषद का निर्माण करते हैं भाई। चलो भाई दोस्तों, अगली क्लास में मिलते हैं। अगली क्लास में हम डिस्कस करेंगे अगली क्लास में हम डिस्कस करेंगे कि जो आपके हरियाणा ग्राम सेवक एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछे गए हैं, वो धाराएं पूछी गए हैं, उनको बहुत अच्छे से विस्तार से पढ़ेंगे। बहुत लंबी क्लास होगी भाई, और उस क्लास को देखना ना भूलें भाई, उसकी टाइमिंग आपको बता दी जाएगी, ठीक है भाई। इसके साथ में हम सोच रहे हैं कि साइंस की के जो क्वेश्चन पूछे गए हैं आपके हरियाणा ग्राम सेवक एग्जाम में, उसकी भी हम क्लास लेके आए। आप कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर डालें कि क्लास किस तरीके से डाली जाए, आप सहमत हैं या नहीं सहमत हैं, ठीक है भाई। चलो भाई, अगली क्लास में मिलते हैं, धन्यवाद।